राजस्थान सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा की तिथि में बदलाव। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा की तिथियों में बदलाव किया है। जिन भी उम्मीदवारों ने पंजीकरण किया था, उन्हें अब 16 जून को यह परीक्षा देनी होगी। राजस्थान लोक सेवा आयोग RPSC ने सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2024 को स्थगित कर दिया है। आयोग ने इस बात की जानकारी एक प्रेस नोट के माध्यम से दी है। पहले जारी कार्यक्रम के अनुसार RPSC RAS प्रारंभिक परीक्षा 26 मई को होनी थी, लेकिन ताजा घोषणा के अनुसार अब यह परीक्षा 16 जून को होगी। दूसरी तरफ RPSC द्वारा सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2024 की तारीख में बदलाव किए जाने के कारण निर्धारित नई तिथि 16 जून को ही प्रस्तावित अन्य परीक्षा खोज एवं उत्खनन अधिकारी प्रतियोगी परीक्षा 2023, पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग एवं संग्रहाध्यक्ष प्रतियोगी परीक्षा 2023, पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग की तिथि में भी बदलाव किया है। आयोग के नोटिस के मुताबिक अब इस परीक्षा का आयोजन 19 जून को किया जाएगा। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2024 के लिए पंजीकृत उम्मीदवारों के लिए एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे। हालांकि आयोग ने अभी तक प्रवेश पत्र जारी करने की तिथि की घोषणा नहीं की है, लेकिन अगर पिछले वर्षों का पैटर्न देखें तो एडमिट कार्ड परीक्षा से तीन दिन पहले यानी 13 मई को जारी किया जा सकता है। इस संबंध में आधिकारिक सूचना RPSC की आधिकारिक वेबसाइट rpsc.rajasthan.gov.in पर प्रकाशित की जाएगी। इसके बाद उम्मीदवार SSO पोर्टल पर अपनी लॉगिन आईडी व पासवर्ड से लॉगिन करके अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकेंगे।